जय हिंद दोस्तों, देखिए एयरपोर्ट में दोस्तों नया वैकेंसी टेंथ लेवल और ट्वेल्थ लेवल का नया पोस्ट के लिए वैकेंसी जारी हुआ है। ये वैकेंसी दोस्तों निकाला गया है, उद्देश्य एयरलाइन की तरफ से ये वैकेंसी निकाली गई है। आपको हम कंप्लीट जानकारी देंगे, total post, age limit, selection process, सारा ए टू जेड समझाएंगे, ध्यान से देखिएगा दोस्तों। सबसे पहले तो बात करेंगे एयरपोर्ट की, ये न्यू रिक्रूटमेंट है। टोटल सीट देखिए पंद्रह अलग अलग पोस्ट इस पे है, ठीक है, अलग अलग टोटल चार प्रकार का इस पे टोटल पोस्ट है। सबसे पहला जो पोस्ट है दोस्तों वो है एयरपोर्ट ग्राउंड हैंडलिंग, ठीक है, इसका ड्यूटी ग्राउंड में रहेगा। ये टेन प्लस टू लेवल का दोस्तों वैकेंसी है, मेल प्लस फीमेल दोनों इसको अप्लाई कर सकते हैं। इस पे सैलरी की बात करेंगे तो एटीन थाउजेंड से लेकर के थर्टी फाइव तक आपको इस पे सैलरी देखने को मिल जाएगा, मतलब अठारह हजार से लेकर के पैंतीस हजार तक इस पे आपको वेतन दिया जाएगा। दूसरा वैकेंसी है दोस्तों एयरलाइन कैबिन क्रू और एयर होस्टेस का ये वैकेंसी है। ये दोस्तों टेन प्लस टू लेवल का इस पे ये इंटर लेवल का सीट है। पैंतीस हजार से लेकर के पैंसठ हजार के बीच आपको इस पे सैलरी मिलेगा। ये इस पे सैलरी थोड़ा सा ज्यादा है। इसके बाद बात करेंगे तीन नंबर में दोस्तों, यहाँ पर देख सकते हैं ट्रैवल एंड टिकटिंग, ठीक है, इस पे आपका ये भी टेन प्लस टू लेवल की वैकेंसी है। इस पे आपका एटीन थाउजेंड से लेकर के थर्टी फाइव थाउजेंड तक आपको इस पे सैलरी मिल जाएगा। यदि बात करेंगे फोर्थ नंबर, फोर्थ नंबर में देखिए कार्गो लोडर, ठीक है, इसके साथ फ्लाइट लोडर और इसके साथ है food packing and flight catering, ठीक है, ये दोस्तों टेंथ लेवल की वैकेंसी है, तो दसवीं वाले यहां अप्लाई करेंगे और यदि आप ट्वेल्थ पास हैं तो आप इन तीनों के लिए फॉर्म भर सकते हैं और चाहें तो इसके लिए भी आप अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। तो टेंथ लेवल का एक वैकेंसी है, इसका नाम है कार्गो लोडर, मतलब दोस्तों फ्लाइट में जितना भी तरह का सामान वगैरह लोड होता है ना, सारा चीज यही करते हैं, ठीक है। तो ये दोस्तों काफी बढ़िया पोस्ट है, इस पे एटीन थाउजेंड से लेकर के थर्टी फाइव थाउजेंड तक आपको सैलरी मिलेगा। सभी पोस्ट में दोस्तों एज की बात करेंगे तो साढ़े सत्रह साल आपका एज होना चाहिए और मैक्सिमम 27 इयर्स तक यदि आपका एज है ना तो आप यहाँ पर फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। समझ में आ गया? उद्देश्य एयरलाइन की तरफ से ये वैकेंसी निकल कर आई है, हम आपको आगे डिटेल से इसका नोटिफिकेशन भी दिखाएंगे। सबसे पहले बात करेंगे दिस सिलेक्शन प्रोसेस, इसका सिलेक्शन प्रोसेस क्या है, चयन प्रक्रिया। तो देखिए सबसे पहले तो आपका रिटन टेस्ट होगा, इसके बाद आपका इंटरव्यू होगा, इसके बाद आपका इस पे काउंसलिंग के लिए बुलाया जाएगा, ठीक है। इसके बारे में हम बाद में बात करेंगे कि ये वीवीआई पॉइंट क्या है। सबसे पहले दोस्तों ध्यान से समझिएगा कि इसका रिटर्न जो है, रिटर्न का सिलेबस क्या है, उससे पहले हम आपको डेट समझा देते हैं। इसका अप्लाई डेट देख लीजिए, तीस सितंबर इसका लास्ट डेट है, ठीक है दोस्तों। और फी का बात करेंगे तो जनरल, ओबीसी, ईडब्ल्यूएस, एससी, एसटी, महिला सभी का सौ रुपया इस पे पेमेंट लग रहा है, ठीक है। और आपका यहां पर बात करेंगे सिलेबस का, तो ध्यान से समझिए, सिलेबस देखें तो आपका हंड्रेड क्वेश्चन पूछेगा, सौ प्रश्न सौ मार्क्स, hundred question hundred marks, time मिलेगा आपको 90 मिनट, ठीक है, यानी 90 मिनट का सब समय मिलेगा। इसके बाद इस पे चार सेक्शन से क्वेश्चन रहेगा। देखिए जनरल अवेयरनेस यानी जनरल नॉलेज और करंट अफेयर्स ये सब मिला करके 25 क्वेश्चन पूछा जाएगा।
और दोस्तों एविएशन नॉलेज, मतलब ये जो डिपार्टमेंट है ना एयरपोर्ट के डिपार्टमेंट का, इससे जुड़ा हुआ एविएशन नॉलेज से 25 क्वेश्चन दोस्तों पूछेगा। साथ ही साथ इंग्लिश नॉलेज से दोस्तों 25 क्वेश्चन रहेगा और एप्टीट्यूड और रीजनिंग से 25 क्वेश्चन रहेगा, मतलब रीजनिंग से 25 क्वेश्चन रहेगा। तो चार सेक्शन हो गया, 25 चौक कितना हो गया 100 क्वेश्चन, प्रत्येक क्वेश्चन एक एक नंबर, तो 100 मार्क्स हो गया, ठीक है। यदि बात करेंगे कि आपका पेपर किस लैंग्वेज में होगा तो हिंदी में भी होगा और इंग्लिश में भी आपका क्वेश्चन रहेगा। और आपका पासिंग मिनिमम क्वालिफाइंग, आपका मिनिमम पासिंग मार्क्स है 30%, ठीक है, यानी 100 में से 30 नंबर लाने पर आप इस पे क्वालिफाई कर सकते हैं। अब हम आपको बताते हैं कि आखिर इस पे इंटरव्यू कब होगा, कैसे होगा, कितना होगा, कितना नंबर मिलेगा, साथ ही साथ इसका एग्जाम सेंटर वगैरह कहाँ होगा नहीं होगा, हम आपको फोन के स्क्रीन में सब चीज बताते हैं।
तो देखिए दोस्तों, हम आपको नोटिफिकेशन दिखा रहे हैं, बढ़िया से एक एक पोस्ट समझाएंगे। सबसे पहले तो देख सकते हैं आप, ये रजिस्टर्ड कंपनी है, ठीक है। यहाँ पर बात करेंगे कि कौन कौन सा इस पे पोस्ट है। तो देखिए एक नंबर का पोस्ट हमने आपको बताया बोर्ड में, इस पे आपको टोटल 407 वैकेंसी है। सैलरी ये सब तो हम आपको बता ही दिए हैं। दूसरा नंबर में देख सकते हैं 311 वैकेंसी है, तीसरा में तीन सौ सतासी है, चौथा में चार सौ बयालीस है। टोटल दोस्तों पंद्रह सौ सैंतालीस पोस्ट के लिए ये वैकेंसी आउट हुआ है। सबसे पहले देखते हैं कि इसका सेंटर कहाँ कहाँ है। तो देखिए एक नंबर में बिहार और उत्तर प्रदेश है और इन शहरों में आपका एग्जाम होगा, ठीक है। जैसे आ रहा है गोरखपुर है, आपका कानपुर, लखनऊ, प्रयागराज है, ठीक है। यूपी बिहार में ये है, झारखंड, उड़ीसा, वेस्ट बंगाल है, इसका बाद कर्नाटका, केरला है, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश है, असम, मणिपुर, इसके बाद दिल्ली, राजस्थान, उत्तराखंड में इतना सेंटर है, ठीक है। इसके बाद नीचे स्क्रॉल करेंगे तो देख सकते हैं आप चंडीगढ़, हिमाचल प्रदेश, जम्मू कश्मीर मिला के इतना सेंटर है। और आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु, तेलंगाना में ये चार सेंटर बनाया गया है। महाराष्ट्र और गुजरात में देख सकते हैं इतना सेंटर है, नागपुर, मुंबई, पुणे, अहमदाबाद, सूरत, वडोदरा, राजकोट। तो दोस्तों इतना सेंटर है। यदि बात करेंगे सिलेक्शन का प्रक्रिया तो देखिए mode of selection for training, ठीक है। ट्रेनिंग यदि आप इस पर कीजिएगा तो रिटन टेस्ट सबसे पहले आपका लिया जाएगा, इसके बाद आपका इंटरव्यू होगा। मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स 30% है, हमने आपको बताया बोर्ड में। सबसे पहले यहाँ पर देखिए कि selection procedure for training, training के लिए आपका सिलेक्शन इस पे कैसे होगा। तो देखिए दोस्तों सबसे पहले आप यहाँ पर देख सकते हैं कि the date of examination indicated in the advertisement your purely tentative in nature, ठीक है। मतलब जो आपका एग्जाम है वो टेंटेटिव है, मतलब किसी भी डेट पे हो सकता है, डेट चेंज भी हो सकता है। Any change in the schedule of examination shall be brought to the notice of the candidate only through the official website. Official website पर नोटिफाई करेगा यदि एग्जाम डेट चेंज होगा। आगे लिख रहा है कि the Uddeshya airline company private limited reserve the right to bring about the change in the selection process. मतलब कह रहा है कि जो भी चेंज होगा कंपनी सारा राइट जो है वो रिजर्व रख रही है, ठीक है।
आगे लिख रहा है कि a candidate must secure the minimum qualifying standard in the written test, मतलब 30% जो मैंने आपको बताया ना वो तो आपको लाना ही लाना है। आगे लिख रहा है कि only those candidate shall be considered for selection who secures the minimum qualifying standard in the written test as well as the interview. तो दोस्तों यही इंस्ट्रक्शन इस पे दिया जा रहा है कि आपका कितना परसेंट लाना जरूरी है, 30%, और सारा राइट्स जो है कुछ भी चेंज करने का वो उद्देश्य एयरलाइन प्राइवेट लिमिटेड के अधीन है, ये कुछ भी चेंज कर सकती है भविष्य में, ठीक है। और ऑफिशियल वेबसाइट पर आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा। ये इसका ऑफिशियल वेबसाइट है W W dot Uddeshya airline dot com. सारा अपडेट आपको इसी पे देखने को मिलेगा। साथ ही साथ selection will be made on the basis of written test, interview and accordingly a selected list as well as panel, ठीक है। जो भी पैनल बनाया जाएगा ना वो दो ही चीज़ पर बनेगा, रिटन टेस्ट और इंटरव्यू के आधार पर। आगे लिख रहा है कि the candidate who pass the written test exam and interview are eligible for training. दो चीज यदि आप पास कर लेते हैं तो भी आपका ट्रेनिंग यहाँ पर स्टार्ट होगा। आगे लिखा कि fees is payable by the candidate, this is mandatory to pass the training as well. इसका फी जो है आपको, आपको ही देना पड़ेगा। यहाँ पर देख सकते हैं स्पष्ट लिखा हुआ है कि फी इज के पेबल बाय द कैंडिडेट, ठीक है। इसके आगे दोस्तों बहुत सारा इंस्ट्रक्शन दिया गया, आप चाहें तो इसको खुद भी पढ़ सकते हैं। इसका नोटिफिकेशन हम आपको टेलीग्राम चैनल में शेयर कर देंगे, आप इसको जा करके डिटेल से पढ़ लीजिएगा।
तो दोस्तों हमने आपको फोन की स्क्रीन में सब चीज बता दिया। एक दोस्तों वीवीआई पॉइंट ये है, बहुत सारे विद्यार्थी कमेंट करेंगे, देखिए इस पर हम आपको यही बताना चाहते हैं। तो ये दोस्तों एक एविएशन का कोर्स है, ठीक है। इस पे यदि आपका सिलेक्शन होता है ना तो आपको इस पे कोर्स करवाया जाएगा, उसका भी कुछ फी होगा, ठीक है, उस पे फी रखा जाएगा। तो आप यदि कोर्स करना चाहते हैं, इसका करने का सबसे बड़ा फायदा क्या है कि जब इसकी वैकेंसी निकलती है तो आप यदि ये कोर्स किए हुए रहेंगे तो आपको इस पे सिलेक्शन लेने में सुविधा होगा, ठीक है। तो उद्देश्य एयरलाइन की तरफ से इन चार पोस्ट के लिए कोर्स करवाया जा रहा है, आपको कोर्स कराया जाएगा, फिर आपको इस पे नौकरी भी दिया जाएगा। तो ये अपने आप पे बड़ी बात है, ठीक है। तो आप चाहें तो आप इस पे कर सकते हैं, काफी बढ़िया आप लोगों के लिए मौका निकल के आया है। ज्यादा डिटेल के लिए आप नोटिफिकेशन पढ़ सकते हैं, उद्देश्य एयरलाइन का ऑफिशियल, ऑफिशियल वेबसाइट को विजिट कर सकते हैं। उम्मीद करेंगे आपको समझ में आ गया होगा। चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में। जय हिंद।